हाय हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे दिल्ली जुडिशरी का क्वेश्चन नंबर थ्री जो 2019 का क्रिमिनल लॉ का पेपर था। वॉइस क्लियर आई क्या? पीछे नीचे था माइक। इस वीडियो के अंदर हम करेंगे दिल्ली जुडिशरी का 2019 का क्रिमिनल लॉ का पेपर, जिसके अंदर क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे। इससे पहले हमने question number one and two कर लिया है। तो इसको समझते हैं कि किस तरीके से करना है। मेंस के अंदर ये क्वेश्चन है, मेंस का पेपर है तो किस तरीके से पेपर आता है और क्या क्वेश्चंस रहते हैं, उस तरीके से आपको समझ आता रहेगा, अंडरस्टैंडिंग रहेगी कि कैसे ये क्वेश्चन होता है। अब देखो ये क्वेश्चन ना पर्टिकुलरली है क्या कि क्या होता है इसके अंदर एक ना अनआइडेंटिफाइड बॉडी मिलती है एक व्यक्ति की, मतलब डेथ हो जाती है उसकी, मर्डर हुआ हुआ होता है, उसकी अनआइडेंटिफाइड बॉडी मिलती है इकतीस दस दो हज़ार अठारह को, जिसको एक व्यक्ति होता है आर, वो देखता है, मतलब जो फॉरेस्ट गार्ड होता है वो देखता है एंड वो इस चीज़ को पुलिस को बता देता है कि मेरे को इस तरीके से एक बॉडी फॉरेस्ट के अंदर मिली है। तो जो पुलिस होती है फिर उस अनआइडेंटिफाइड बॉडी को सर्च करने की कोशिश करती है कि इसकी डेथ कैसे हुई, क्या हुई, कौन है ये, तो वो सब पता नहीं चल पाता। और उसका फिर पोस्टमार्टम भी किया जाता है, अगले दिन उस बॉडी का पोस्टमार्टम किया जाता है और तब भी नहीं पता चल पाता कि ये किसकी बॉडी है। तो अब पुलिस क्या करती है, उसको एक तरीके से दफना देती है, बरियल कर देती है, जो भी आसपास का ग्राउंड होता है बरी कर देती है उसके अंदर, जो बरियल ग्राउंड होता है वहाँ पे। इसके बाद क्या होता है, सब्सिक्वेंटली क्या होता है कि एक एफ I R lodge होती है उसकी वाइफ के द्वारा बीस ग्यारह दो हज़ार अठारह को। बॉडी कब मिली थी? इकतीस दस दो हज़ार अठारह को मिली थी। एफ I R कब लॉन्च होती है? बीस ग्यारह दो हज़ार अठारह को एफ I R lodge होती है उसकी वाइफ के द्वारा, जिसका नाम एक्स है। अब यहाँ पे जब, जब इसकी वाइफ ये एफ I R launch करती है तो यहाँ पे फिर उसके चलते एक्यूज़ को अरेस्ट कर लिया जाता है। अब क्या कैसे किया वो सब नहीं बता रखा, बस एक्यूज़ को अरेस्ट कर लिया जाता है और उसकी कन्फेशनल स्टेटमेंट ले ली जाती है, जिसके अंदर वो बोलता है कि मैंने ही एक्स का मर्डर किया है। अब यहाँ पे जो इसकी डिस्क्लोजर स्टेटमेंट होती है, इसके चलते हुए क्या किया जाता है, उस स्पॉट पे जाके वो स्पॉट पे भी लेके जाता है जहाँ पे उसने उसकी बॉडी को फेंका होता है, वो जो फॉरेस्ट के अंदर जहाँ मिलती नहीं है वहीं पे एग्जैक्टली लेके जाता है वो। और फिर इसके बाद क्या किया जाता है कि उस बॉडी को वापस से निकाला जाता है बरियल ग्राउंड से एंड then उसका अगेन से पोस्टमार्टम किया जाता है। और फिर जब पोस्टमार्टम किया जाता है ना तो उस बॉडी की हालत बहुत ख़राब हो चुकी होती है सेकेंड टाइम जब किया जाता है, तो इसलिए ना सुपर इम्पोजिशन फेस टेस्ट किया जाता है उसका, और उसके अंदर आइडेंटिफाई कर लिया जाता है कि हाँ यहाँ पे जो व्यक्ति जिसकी हत्या हुई थी वो वही व्यक्ति है जिसको एक्स ने मारा था। तो एक्सक्यू एक्यूज प्लीज, अब एक्यूज क्या बोलता है कि यहाँ पे ना आपको मुझे सज़ा नहीं देनी चाहिए, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ना जो बॉडी है ना वो मिली ही नहीं है और प्रोसिक्यूशन जो है उस डेड बॉडी की आइडेंटिटी आइडेंटिटी को एस्टेब्लिश करने में फेल हो गया है। ठीक है, तो अब हमें यहाँ पे बताना है कि क्या ये सही है या नहीं है, और जो ये जो सुपर इम्पोजिशन टेस्ट है और ये जो चीज़ें हैं इनके बारे में डिस्कस करना है कि क्या ये सही है या नहीं है। अब देखो पर्टिकुलरली अगर आप इसके फैक्ट्स देखोगे तो हमारे पास काफ़ी सारे सुप्रीम कोर्ट के केसेस भी आते हैं जिसके जिसमें इस तरीके की चीज़ डिस्कस की गई है कि क्या अगर कोई मर्डर का केस है, यानी कि सेक्शन 302 का केस है, तो वहाँ पे जो बॉडी होती है उस व्यक्ति की, क्या वो मिलना ज़रूरी है या नहीं है।
अब जनरली जब भी कोई मर्डर होता है, जब जैसे हम एलिमेंट्स भी पढ़ते हैं क्राइम के, तो हम क्या देखते हैं कि एक ह्यूमन बीइंग के द्वारा दूसरा ह्यूमन बीइंग मारा गया हो, है ना। वो एक्टस रियस, मेंस रिया, ये सारी चीज़ें देखते हुए हम देखते हैं कि एक ह्यूमन बीइंग के द्वारा ही दूसरा ह्यूमन बीइंग मारा गया हो, तभी हम उसको होमिसाइड बोलते हैं एक तरीके से, जो कॉर्पस डेलिसिटी वर्ड यूज़ करा है तभी हम उसको होमिसाइड बोलते हैं। अब यहाँ पे प्रोसिक्यूशन की क्या ड्यूटी बनती है, जब भी कोई मर्डर होता है तो वहाँ पे प्रोसिक्यूशन की क्या ड्यूटी बनती है कि वो प्रूव करे बियॉन्ड रीजनेबल डाउट कि ये जो एक्यूज है इसी ने ये, अ, जो है हत्या है वो की है। तो अगर आप इसके प्रेजेंट, अ, केस के हिसाब से देखोगे तो यहाँ पे जो एक्यूज है वो क्या बोल रहा है, एक्यूज बोल रहा है, अगर हम इसी में से देखते हैं, बाकी मैं समझाता रहूँगा। एक्यूज बोल रहा है कि यहाँ पे जो है ना उसकी बॉडी जो है non recovery of corpus delicti हुआ है, तो ये अपने आप में फैटल है और जो प्रोसिक्यूशन है वो फेल हो गया है इस बॉडी की आइडेंटिफाई एस्टेब्लिश करने में। आप यहीं पे बताओ कि क्या आइडेंटिटी एस्टेब्लिश हुई थी या नहीं हुई थी। एट the end identity तो एस्टेब्लिश हुई थी, तो ये तो गलत ही इसने लिया है, ये तो हमें सीधा सीधा पता चल रहा है। चाहे हमने सेकेंड टाइम पोस्टमार्टम किया था उसके अंदर आइडेंटिटी तो आ, हुई थी कि आइडेंटिफाई हुई थी बॉडी की ये किसकी बॉडी है, तो ये तो इसने गलत ही बोला है। और सुपर इम्पोजिशन टेस्ट के लिए भी इसने गलत बोला था, तो सुपर इम्पोजिशन टेस्ट भी कब से जो है, जब डीएनए टेस्ट भी नहीं होता तो उससे पहले से चला आ रहा है सुपर इम्पोजिशन टेस्ट, तो वो भी जो होता है वो वैलिड होता है, उसके ऊपर हम भरोसा कर सकते हैं। अब देखो हमें किस तरीके से बताना है, तो यहाँ से हम शुरू करते हैं। यहाँ से no doubt ordinarily in case of homicide की होमिसाइड जब भी होता है, किसी की इंसान की हत्या होती है, तो उसमें से एक असेंशियल इंग्रेडिएंट क्या होता है कि हमें ये प्रूव करना पड़ता है कि प्रोसिक्यूशन जो है, प्रोसिक्यूशन को ये प्रूव करना पड़ता है कि जो एक्यूज है उसी ने डेथ की है, जिसके भी ऊपर आरोप लगा है कि भाई इसने बी की हत्या की है या सी की हत्या की है, तो ये प्रूव करना पड़ता है कि इसी ने की है। जिसका मतलब ये होता है कि आपको ये प्रूव करने से पहले कि जो एक्यूज है वो प्रिपेरेटर है मर्डरर का, आपको ये एस्टेब्लिश करना पड़ता है कि ये जो डेथ हुई है वो होमिसाइडल डेथ हुई है, यानी कि इसको किसी ने मारा है और वो कौन व्यक्ति है जिसने मारा है, वो एक्यूज ने ही इसको मारा है। तो ordinarily the recovery of dead body of deceased और vital part of it bearing marks of violence is considered to be sufficient proof of homicidal death. तो जनरली हम ये मानते हैं कि अगर जैसे बॉडी रिकवर हो जाती है या उसको कोई पार्ट रिकवर हो जाता है जिसके ऊपर कोई वॉयलेंस किया गया, इस तरीके की चीज़ें, तो हम ये मान लेते हैं कि इस व्यक्ति की होमिसाइडल डेथ हुई है। लेकिन आ, आगे क्या बोलता है, it is noted that discovery of the dead body of victim bearing physical evidence of violence has never been considered as the only mode of proving the corpus delicti. लेकिन किसी की सिर्फ बॉडी मिलना और उसके ऊपर कोई वॉयलेंस के निशान होना से ज़रूरी नहीं है कि उसका होमिसाइड हुआ ही हो, कि होमिसाइड हुआ हो या मर्डर हुआ हो। There can be many cases as of such nature that discovery of dead body is impossible. और बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस भी होती है जहाँ पे हमें डेड बॉडी मिल ही नहीं पाती, इवन मर्डर के बाद भी डेड बॉडी नहीं मिल पाती। तो सिर्फ एक इस रूल के ऊपर चलना कि जो बॉडी के इस रूल के ऊपर चलना कि Um, doctrine would open to the door for many heinous murder to escape the impunity of simply because they were clever, uh, clever enough to destroy the body of their victim. सिर्फ ये मान के चलना है कि जब बॉडी मिलेगी तभी हम मानेंगे कि मर्डर हुआ है या हत्या हुई है या कल्पेबल होमिसाइड हुआ है या जो भी हुआ है, ये एक सही, अ, प्रिंसिपल नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो बहुत सारे ऐसे भी क्रिमिनल्स हैं जो कि डेड बॉडी को या जो भी जिसका भी वो मर्डर करते हैं उसको इस तरीके से डिस्ट्रॉय करेंगे उसकी बॉडी ना ही मिले, क्योंकि बहुत क्लेवर क्रिमिनल्स होते हैं। तो इसलिए सिर्फ इस प्रिंसिपल के ऊपर हम नहीं चल सकते। अब जैसे काफ़ी सारे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स हैं जिसके अंदर इस रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट ने कुछ कुछ बोला, जैसे कि एक केस आता है Ramanand and others versus state of Himachal का, जिसके अंदर क्या बोला सुप्रीम कोर्ट ने, where the dead body of victim in a murder case is not found, कि भाई हमें डेड बॉडी नहीं मिली तो हमें क्या करना पड़ेगा, जो बाकी कॉग्नेट एंड सेटिस्फैक्ट्री प्रूफ है। कॉग्नेट मतलब कि होता है कि ठोस, एक तरीके से इस तरीके के हमें एविडेंसेस ढूँढने हैं, ठोस और सेटिस्फैक्ट्री की जो सेटिस्फाई कर दे कि इसकी डेथ जो है वो होमिसाइडल डेथ हुई है, विक्टिम की जो डेथ है, ठीक है। सच प्रूफ में भी अब ये जो प्रूफ है आप कैसे प्रूफ करते हो, जब हम एविडेंस पढ़ते हैं तो या तो आप डायरेक्ट एविडेंसेस से प्रूफ करते हो, यानी कि ऑक्यूलर एविडेंसेस होते हैं जैसे कि आई विटनेस हो गई, ठीक है, या तो आप उससे प्रूफ कर दो, या फिर आप कैसे प्रूफ करो, सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस से प्रूफ करो। लेकिन अब अगर आप सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस से प्रूफ करो तो आपको ऐसे प्रूफ करना पड़ेगा कि कोई भी ऐसी चीज़ ना रह जाए कि वो जो ना प्रूफ कर रही हो कि इस व्यक्ति ने इस व्यक्ति का मर्डर नहीं हुआ है। तो यहाँ भी यही बात बता रहा है कि आप कैसे प्रूफ करोगे इस चीज़ को कि यहाँ पे, अ, जो कॉग्नेट या सेटिस्फैक्ट्री प्रूफ कैसे लेके आओगे, या तो आप कोई ऑक्यूलर चीज़ें लेके आओगे जैसे कि, अ, अ, आई विटनेसेस हो गई, या फिर कोई सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस लेके आओगे, या दोनों चीज़ें भी लेके आ सकते हो। अब जहाँ पे कॉर्पोरेट डेलिसिटी की बात होती है यानी कि होमिसाइडल डेथ की बात होती है, तो हमें सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस से भी हम प्रूव कर सकते हैं कि यहाँ पे होमिसाइडल डेथ हुई है। लेकिन उस सिचुएशन के अंदर जो सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस होते हैं वो कैसे नेचर के होने चाहिए, क्लिंचिंग एंड डिफेंटिव करेक्टर के होने चाहिए, यानी कि किसी भी सिचुएशन में ऐसी जगह ना रह जाए कि वो ना प्रूव कर रहे हो कि इस व्यक्ति की होमिसाइडल डेथ नहीं हुई है। Perfect proof is seldom and he had been imperfect world. देखो आप कहीं पे भी ना परफेक्ट प्रूफ तो नहीं हो सकता, परफेक्ट प्रूफ अपने आप में एक भ्रम है, हम किसी चीज़ को परफेक्टली प्रूव नहीं कर सकते। इसीलिए ही जो सेक्शन 3 है एविडेंस एक्ट का अगर हम पढ़ते हैं तो वहाँ पे भी उसने क्या बोला है कि हम किसी चीज़ को प्रूव्ड कब मानते हैं, जब कोई ऑर्डिनरी प्रूडेंस का मैन यानी कि कोई प्रूडेंट मैन किसी चीज़ को उस पर्टिकुलर सिचुएशन में मान लेता कि ऐसा होता तो उसी को हम प्रूव्ड मान लेते हैं। तो एग्जैक्ट हर चीज़ को 101% प्रूव करना पॉसिबल नहीं होता। The corpus delicti और the fact of homicidal death therefore can be proved by telling and implicating circumstances. तो इसलिए आप कॉर्पस डेलिसिटी को प्रूव कर सकते हो सर्कमस्टांसेस को बता के, जो कि एक तरीके से कंक्लूजन के ऊपर आपको पहुँचा सकते हैं।
सेम बात इसी तरीके की Ramchandra and Ram Bharose versus state of Uttar Pradesh के केस में बोली गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। State of Karnataka versus M V Mahesh के केस में बोली गई 2003 का केस है। So the legal position is that undoubtedly the identification of body cause death and recovery of weapon with which the injury may have been inflicted on the deceased are some of the important factors. देखो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ये तो हम मान रहे हैं कि बॉडी मिलना, वेपन मिलना, ये सब इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं। This however is not an inflexible rule, लेकिन ये इनफ्लेक्सिबल रूल नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ आप इन्हीं के सहारे बैठे रहो और आप और किसी चीज़ से प्रूव ना करो। It may result in the acquittal of it would depend on the facts and circumstances of each case. तो ये हर एक केस के फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस पे डिपेंड करता है कि आपको क्या-क्या चीज़ें मिल रही है, क्या-क्या चीज़ें सर्कमस्टांसेस शो कर रहे हैं। Then आप डिसाइड करते हो कि जो बॉडी मिलना है वो ज़रूरी है या नहीं है, वेपन मिलना ज़रूरी है या नहीं है, कि, कि क्या बाकी सर्कमस्टांसेस से प्रूव हो पा रहा है या क्या ऑक्यूलर एविडेंसेस से प्रूव हो पा रहा है कि यहाँ पे होमिसाइडल डेथ हुई थी और किस व्यक्ति ने की थी। A charge of murder may stand established against the accused even in absence of identification of body. और क्या बॉडी का आइडेंटिफिकेशन होना ज़रूरी होता है, तो उसके लिए भी बोल रहे हैं कि बॉडी का आइडेंटिफिकेशन होना भी कोई ज़रूरी नहीं है। वहाँ पे बेसिकली हमारे पास क्लिंचिंग एविडेंसेस होने चाहिए कि जिससे कि बस ये प्रूव हो जाए कि इसकी डेथ हुई है और इस व्यक्ति ने की है। तो यहाँ पे अगर प्रोसिक्यूशन जो होता है वो सक्सेसफुल हो जाता है कॉग्नेट एंड सेटिस्फैक्ट्री प्रूफ देने के लिए कि विक्टिम की डेथ हुई है और होमिसाइडल डेथ हुई है, चाहे उसकी कॉर्पस डेलिसिटी यानी बॉडी मिली है या नहीं मिली है, उससे कोई इतना मेजर फर्क नहीं पड़ेगा। अब अगर प्रेजेंट केस के ऊपर हम आए तो यहाँ पे तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि बॉडी नहीं मिली या वो आइडेंटिफाई नहीं हुई, यहाँ पे तो सब कुछ हुआ है कि डेड बॉडी जो है डिजीज़ की वो हमें मिली है, rather dead body was recovered कि भाई मिली है फॉरेस्ट गार्ड के द्वारा, और आइडेंटिटी जो है उसकी, जैसा कि यहाँ पे प्रोसिक्यूशन सॉरी एक्यूज बोल रहा है कि उसकी आइडेंटिटी नहीं कर पाए, लेकिन हम वो तो फर्स्ट पोस्टमार्टम में नहीं कर पाए थे, लेकिन बाद में जब हमने सेकंड पोस्टमार्टम किया था तो सुपर इम्पोजिशन टेस्ट के थ्रू हमने उसकी आइडेंटिटी भी कर दी थी। Apparently, on discovery of these fact, recovery of dead body got relevant connection and therefore dead body was exhumed from the place where it was buried. अब देखो जब इसके अंदर उसने खुद ही डिस्कवरी भी करा दी सेक्शन 27 एविडेंस एक्ट के हिसाब से, तो यहाँ पे उसकी भी वैल्यू हो जाती है। और सेकंड पोस्टमार्टम होता है तो उसके अंदर हमें पता चल जाता है कि आइडेंटिफाई हो जाता है कि हाँ ये एक्स का हस्बैंड ही है। Determined to that of X, therefore identity of dead body to be X is established by superimposition test. इस टेस्ट से हम पता लगा लेते हैं और इस टेस्ट को हम इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला है कि ये जो टेस्ट है वो एक तरीके से वैलिड रहता है, हम इसको ले सकते हैं प्रोसेस के अंदर। बेसिकली इस टेस्ट के अंदर यही होता है ना कि उस स्कल वगैरह से मैच किया जाता है, जो फोटोग्राफ्स वगैरह होती है उसके थ्रू, तो देखा जाता है स्ट्रक्चर मैच कर रहा है तो ये उसी की बॉडी है। The superimposition test withstood all comments in the light of scientific advancement. तो बोल रहा है कि ये जो प्रूफ, इसको हम मान लेते हैं साइंटिफिक एडवांसमेंट के थ्रू ये जो सुपर इम्पोजिशन टेस्ट है, इसी तरीके से जो डीएनए प्रोफाइलिंग होती है जो कि फर्स्ट टाइम कब यूज़ हुई थी 1986 के अंदर यूज हुई थी, और जबकि जो स्कल जो स्कल फोटोग्राफ इम्पोजिशन टेस्ट होता है ये तो उससे पहले से भी यूज़ होता हुआ आ रहा है, तो इन दोनों को आप इग्नोर नहीं कर सकते। और डीएनए प्रोफाइलिंग तो जो होती है अब मेजरली यूज़ की जाती है फॉरेंसिक लेबोरेटरीज के अंदर, जिसके थ्रू हम प्रूव करते हैं कि हाँ ये बॉडी इसकी है या नहीं है।
तो यही चीज़ हमें यहाँ पे बता रखा है कि superimposition test and सब correct the DNA test in such case stand on different footing की डीएनए की जो वैल्यू होती है वो ज़्यादा होती है in comparison to superimposition test, उस चीज़ को हम आ, नकार नहीं सकते। तो यही चीज़ें आपको यही चीज़ समझानी है कि किस तरीके से यहाँ पे आप बता सकते हो कि कैसे कैसे यहाँ पे आप बोलोगे कि प्रोसिक्यूशन अपनी बातों को प्रूव कर पा रहा है। तो प्रेजेंट केस के अंदर वो कर ही पा रहा है, वो आइडेंटिटी बॉडी भी उसकी मिल गई है, यहाँ पे उसने उसकी डिस्कवरी भी करवा दी है, तो सारी चीज़ें ही हो रही है। सुपर इम्पोजिशन टेस्ट भी से भी हमें चीज़ें प्रूफ हो रही है, तो यहाँ पे उसको माना जाएगा कि उसने ऑफेंस किया है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया हो कि इसने यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा क्या है और हमको क्या उसके अंदर आंसर करना था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।